So hey guys, welcome back to the channel. एक बार फिर से मैं हूं आपके साथ अमन। तो गाइज यार, आप में से काफ़ी सारे लोगों ने कमेंट किया था कि भाई Hartali Mor Lohiya Path Chakra phase two का जो इनॉग्रेशन किया गया उसका एक नाइट व्यू भी दिखाइए कि बनने के बाद ये कैसा लग रहा है और ड्रोन शॉट के थ्रू भी आप इसका अपडेट दिखाइए। तो गाइज लीजिए, आप सभी के डिमांड पर मैं एक बार फिर से लेकर आ चुका हूँ लोहिया पथ चक्र फेज टू का अपडेट। आप देख सकते हैं अभी मैं हूं इनकम टैक्स बिहार म्यूजियम के साइड। तो चलिए, ज़्यादा डिटेल देने की ज़रूरत तो नहीं है क्योंकि कई सारी वीडियो मैं ऑलरेडी इस पर बना चुका हूं इसके रूट के बारे में, और अब तो यहां पर साइन बोर्ड भी लग चुका है कि कैसे आप इन तीनों रोड यानी सर्विस लेन, अंडरपास या फिर फ्लाईओवर का इस्तेमाल करते हुए किस तरफ जा पाएंगे। तो चलिए, रात में क्या सीन है, कैसा लगता है अपने पटना का ये सबसे खूबसूरत लोहिया पथ चक्र फेज टू, उसे मैं आप सभी को दिखा देता हूँ। वैसे गाइज अभी मैं बिहार म्यूजियम वाले अंडरपास से होकर आगे की तरफ बढ़ रहा हूँ और आपको मैं बता दूं कि इस अंडरपास का इस्तेमाल आप यू टर्न लेकर वापस इनकम टैक्स जाने के लिए या फिर बोरिंग कैनाल रोड की तरफ जाने के लिए कर सकते हैं। तो गाइज ये वाला रास्ता जो आप देख रहे हैं ये यू टर्न वाले के लिए है और जिन्हें बोरिंग कैनाल रोड की तरफ जाना है वो इस वाले लेन का इस्तेमाल करते हुए सीधे बोरिंग कैनाल रोड मोहिनी मोड़ के पास निकलेंगे। बाकी यहाँ रात में ये कितना खूबसूरत लग रहा है उसे आप यहाँ पर देख ही सकते हैं। और गाइज ये रहा सामने अंडरपास। तो चलिए मैं आपको सीधे इस अंडरपास से होते हुए आगे बोरिंग कैनाल रोड की तरफ लेकर चलता हूँ। तो गाइज अभी हम आ चुके हैं मोहिनी मोड़ और यहाँ यू टर्न लेने के लिए आप ये छोटा सा एक गोलंबर भी देख सकते हैं। और गाइज अगर इस प्रोजेक्ट का मैं आपको ड्रोन शॉट दिखाऊं तो आप यहाँ देख सकते हैं कितना खूबसूरत लग रहा है हड़ताली मोड़ पर तैयार किया गया अपना ये लोहिया पथ चक्र फेज टू। और जो ट्राई कलर वाली लाइट लगाई गई है इसके कारण ये और भी ज़्यादा खूबसूरत देखने में लग रहा है। तस्वीरें आप देख सकते हैं। तो गाइस चलिए अब यहाँ से वापस मैं आपको हड़ताली मोड़ की तरफ लेकर चलता हूँ। वैसे मैं आपको बता दूं कि अगर आप बोरिंग कैनाल रोड की तरफ से आ रहे हैं और आपको इनकम टैक्स की तरफ जाना है तो आप नीचे वाले सर्विस लेन का इस्तेमाल करेंगे। वहीं इस वाले फ्लाईओवर से होते हुए आप सीधे आर ब्लॉक पटना जंक्शन या फिर नेहरू पथ ओल्ड सचिवालय पुनाई चक की तरफ जा पाएंगे। बाकी रात में ये लोहिया पथ चक्र देखने में कैसा लगता है वो आप यहाँ देख सकते हैं। काफ़ी खूबसूरती के साथ इसे तैयार किया गया है और सबसे खास इसकी डिज़ाइन है जो कि स्वैप टेक्निक के थ्रू एक अंडरपास के ऊपर से रोड के एक तरफ से दूसरे तरफ होते हुए क्रॉस कर रही है, जो कि आप इस ड्रोन शॉट में भी देख सकते हैं।
और गाइज मेरे एक सब्सक्राइबर हैं नित्यानंद आर्या जी, जिन्होंने मलेशिया से मुझे सुपर thanks भेजा है। तो भाई दिल से आपका शुक्रिया इतना प्यार और सपोर्ट देने के लिए मुझे। तो गाइज अभी हम आ चुके हैं हड़ताली मोड़ के पास तैयार किए गए अंडरग्राउंड इंटरचेंज जंक्शन के पास, और वाकई में ये काफी अच्छी इंजीनियरिंग का नमूना है। और गाइज मैं आपको बता दूं कि इस लोहिया पथ चक्र फेज टू की डिजाइन आई I T Roorkee द्वारा किया गया है और ये बिहार का पहला ऐसा अंडरग्राउंड इंटरचेंज जंक्शन है जहां पर आप बिना कहीं रुके, बिना किसी तरह का जाम का सामना किए बगैर एक डायरेक्शन से होते हुए दूसरे डायरेक्शन में जा पाएंगे। वैसे गाइज आप देख सकते हो ये वाला जो रास्ता है ये आपको पुनाईचक ओल्ड सचिवालय की तरफ लेकर चले जाएगा। वहीं सीधे आप इस रास्ते से दरोगा राय पथ आर ब्लॉक के साइड चले जाएंगे। और जैसा कि आपको पता ही है कि दरोगा राय पथ की तरफ फ्लाईओवर और अंडरपास का काम भी काफ़ी पहले से ही पूरा हो चुका था। तो चलिए मैं आपको सीधे उधर लेकर चलता हूँ। तो गाइज ये रहा दरोगा राय पथ वाला अंडरपास, जिससे होकर आप सीधे आर ब्लॉक के तरफ निकल जाएंगे। वहीं ऊपर ये जो फ्लाईओवर आप देख रहे हैं, इससे आप अगर आर ब्लॉक के साइड से आ रहे हैं तो इसी फ्लाईओवर का इस्तेमाल करते हुए आप बोरिंग कैनाल रोड के तरफ या फिर इनकम टैक्स की तरफ जा पाएंगे। तस्वीरें आप देख सकते हैं। तो गाइज ये था हड़ताली मोड़ के पास बनाए गए लोहिया पथ चक्र फेज टू का night view. I hope video आपको पसंद आया होगा। तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल पर नए हैं गाइज तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा पटना बिहार से जुड़ी हुई ऐसी तमाम अपडेट पाने के लिए। तो मिलता हूं मैं आपसे एक नई जगह की अपडेट के साथ, तब तक के लिए thank you so much guys and very happy Diwali to all of you.